महमाने खुसूसी प्रोफेसर आरिस निर्जर साहब से गुजारिश है कि सर वो आएं और महफिल को खिताब करें समाद्रत अतिति गणड, प्रोफेसर सिकंदर, अब्दुलकयू मंसारे, प्रोफेसर कमाल मुस्तफा और मेरे अपने परिवार के सदस्य, डाक्टर अब्दुलवहीद, जिन्हें आज इहां देखकर मुझे बड़ा ही गैर्वर गौरव का विशह होते हैं, जब मैं डारेक्टर हुआ करता था, तो मुझे चिंता ये होती थी, कि कितने के मेरे बच्चों को मिलेंगे, या क्या मिलेगा, क्या नी मिलेगा, और मैं लोगों को ये ही बताया करता था, कि इतने के मिलेंगे, इतने के मिलेंगे, के का मतला हजार, इतने हजार रुपे का आपका प्लेस्मेंट होगा, जब EICT में था तो खेर, EICT एक ऐसी जगह है, जिसमें मैं रहा तो चार साल हू यह कोई नहीं बताता कि वह चार इंस्टूशन का डारेक्टर रहा हूं एक युनिवस्टी का वाइस चांसर रहा हूं उसकी बात सब भोल गए हैं लेकिन उसका जरूर याद रखते हैं वो मेरा पीछा नहीं छोड़ती हैं उस वक्त में कुछ और बात क्या करता था जब यह दूसरा नाम किसका लिखना समझें तो मैंने का यह तुम पहले अपने अधिकारियों से पूछ रोग वो बोले मुझे क्या बता मैं कि मुझे अधिमिशन के नाम मालू मैं क्या उनी से पूछ तो आखिर में मुझे ही वताना पड़ा तो जे वह पूछ नहीं ते कि ड़ बनने से पहले बात चीच चलनी थी क्योंकि मैं फांडर वाइस चांसर था मैंने का मैडम पिछले सालों पर ध्यान दिया जाए तो मेरा इस्पेशलाइजेशन इस बात में है कि पॉलिटीशन आपके पास बैठे हैं और पचाथ-पचाथ-पचाथ-शाथ एक दिन में आ र किये और बिना उनका काम किये उन्हें सक्सेस्पुल नहीं बाहर बेज देते हैं तो मैंने का आप तो इसमे मेरा स्पेशलाइजेशन रहा है बात की स्पेशलाइजेशन बहुत है वैसे आपको मैं एक जयतावन ही देना चाहता हूं अपनी बात आगे कहने से पहले भी कि मुझे कंप्यूटर साइंस बिल्कुल नहीं आता है और इसलिए वाहिद से पूछ लेता था जब ये मेरे साथ रहते थे अब तो खैद दूर हो गए हैं और और बहुत लोगों की मदद करता है और अब जब मैं मैं समस्ता हूं मेरी अवस्था से जो भी आदमी है जादे 27 years का हो गया हूं तो 77 साल का तो हिया कोई बैठा नहीं होगा अब मेरी बादचीत के विशे कुछ अलग है मेरी देश के लिए चिन्ता अलग है वातावरण के लिए चिन्ता अलग है जो पहले चिन्ता रही थी कालांतर में वो चिन्ता नहीं रहती है आपके जब आप बेट लेकिन आप कुछ और है, अब मुझे इन बच्चों का जो भविषय है, ये किस वातावरन में इस देश में आगे बढ़े हैं। हम जिस कंपोजिट कल्चर में खास्तों से विशेश रूप से थोड़ा साधरन परिवार से हूं, बहुत साधरन परिवार से। मैं जिस कंपोजिट कल्चर में पैदा हुआ हूं, हुआ मुझे ये एसास नहीं था कि मैं बच्चवन में उर्दू बोल ला था या हिंदी बोल ला था। मैं जिस कंपे के पास रहने वाला हूँ, हम 80% आदमी लोग ये बताते हैं कि अर्दू बोलते हैं, कहते हैं हम उर्दू बोले हैं लेकिन भाषा वो यह बोलते हैं जो मैं बोला हूँ। तो मुझे लगता है कि कहीं कुछ और है, कहीं कुछ ना कुछ गड़बढ़ है। कितने ही यह जीवन से बताया कुछ इस खलीफा किसे उसके बताया कि आज भी अब्दुलकायू मंसारिस है जिनके काफी अच्छी बड़ी दाड़ी है और शेरवानी भी पहनते हैं इसलाम के बारे में बहुत बाते कर सकता हूं और वह जानते हैं कि मैं उस डिलिजिन का उस फ वातावरण में बन रहा है जो कुछ हम भीज भो रहे हैं पता हैं कौन से वातावरण की तरफ जाएंगे मुझे मानून ने इसलिए मैं कह रहा हूं कि मेरी चिंता ही बदल है मेरा जो पोता था वो यह मानता था कि जब वो उसे बताया जाते थे कि वहीं पढ़ लो चोटा तो वो कहता था कि पढ़ने में बरबाद नहीं करना चाहता तो वो पढ़ता नहीं था चोटा था बहुत चोटा था उसे बताया कि तुम यह भी नहीं बनोगे वो भी नहीं बनोगे वो भी नहीं बनोगे अगर तुम नहीं पढ़ोगे तो तो उसे का नहीं बनोगा तो तो उनकी ये बात समझ में आ गई थी कि जो बहुत अच्छा प्रोफेसर नहीं हुआ करता, देखें कोई बुरा मत मान जाएए, उन्हें हम एड ओधी डिपार्टमेंट बना देते हैं, और जो हेड ओधी डिपार्टमेंट और डीन भी अच्छा काम करने जा रहे हो, उसे हम ये सारे अनभव की बाते हैं, विशेश बात ये है कि मेरे लिए ये बड़े ही तीन प्रोफेसर को कभी एक साथ इनोगरेशन फंक्शन में मत बुलाई है, क्योंकि एक एक पीरिट भी अगर वो तीनों बोल ले तो तीन हंटे दो ही गए, तो मैं अपनी बात जल्ली कहने की कोस्तर करूंगा, लेकिन मैं जो कहना जा रहा हूं कि एक बात तो मेरे लिए बड़े घरो की है कि मैं एक और्दु विश्व शुद्याला में बोल रहा हूं। आपको एक मनुवज्ञानिक बात जिसे हम साइकलोजिकल बात कहते हैं वो बताना चाह रहा हूं कि जितनी भी मौलिक गवेश्णाय हैं, वो हमारी इस मिट्टी में हुई हैं। जोडیसिमल की रेवलुशन थि, जो मडिकल की रेवलुशन थी आई। अहरोफciones नहीं कितनी डिफ्र demişूलूशन है। जो डिफरेंशल केलकूरास की हूँ वो इस मिट्टी में हुई हैं। लेकिन इंडुस्ट्र्रे रेवलुशन हमारे हां नहीं हुई। इसके बारे में सोचिए कि यह क्या करण होता है, देकि जिस भासा में आप सोचते हैं, यह अर्थर कोषर बहुत सारे फिलोसफन ने लिखा है, कि जिस भासा में आप सोचते हैं, जो आप की दूद की भासा होती है, जो आप मां की लोरियों में भासा सुनते हैं, उसी भासा मे यदि आप चिंतन करें तो आप मौलिक गवेशना यह ओरिजिनल रिसर्च कर सकते हैं। और रिसर्च जो है, जो ओरिजिनल रिसर्च है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा है। पियर जी की मैंने भी बहुत गाइट की हैं, कोई खास बात नहीं है, कोई भी शोमा करी है। मैं पियर जी की बात नहीं कर रहा है। जो ओरिजिनल रिसर्च होती है जो आपके डिसकवरी होती है, वो तब आती है कि आप अपनी भासा में सोच रहे हैं। और जिस तरह कवितायी लिखती है ... देखिए अपने किसी जिन्दगी के काल-कंड में मैंने कवितायी लिखके और कहाँनी लिखके बहुत दिनों पनी जिन्दगी का खड़ना ए और चराया है वो समय हमयसा रहा है, हमयसा रहेगा तो वो जो लिखते हैं जब जिस्ता से कविता ये लिखते हैं, आप पोईम से लिखते हैं, शायरी करते हैं, दरसल साइंटिफिक डिस्कवरी की भी बिलकूर वही प्रिक्रिया है साइकलोजिकल लेविल पर, औरिजिनल डिस्कवरी की, आप सोचते हैं, आपका चिंतन चलता रहता है आपका चेतन थग जाता सोस्ते सोस्ते और आप कहते हैं स्टॉप थिंकिंग नव यार कुछ और बात करो तो वो जो साइलेंस का टाइम आता है जब आपका आउचेतन जागरत होता अंकॉंश्य जागरत होता जब आपका तो वो जो आपका टाइम आता है अंकॉंश् हम उसी भासा में सोच सकते हैं, हम उसी भासा में बहुत अच्छा लिख सकते हैं, जिस भासा में हमने अपनी मा से लोरिया सुनी है। इसलिए अपनी भाशा का महतु सिर्फ बोलने तक नहीं है। और उसे कभी बनावटी नहीं बनाना चाहिए। हमारी जो भी भासा है, जैसी भी आप सुनी है, आपको साहिर लुद्धान भी याद आएगा, जवाब जवानी के टाइम में याद आएगे, तो वो ही याद आएगा कि, जून की आएगे कि मैं फूल गूथरा हाऊं तुम्हारे जूडे में, वो ही बात है न, तुम्हारी मताए लोहो कलम छिन गई तो क्या गम है कि खोने जगर में, कभी खोने जगर में उली डूबेते हैं, कसले मुझे पराब था, उनके अच्छा खासा मज आना जाना था, लेकिन वो भी कबील थे, अच्छा लिखते थे, तो बहुत से लोगों से बात्चीत करें तो इस बात् हमें शुद्ध शुद्ध मलिकने चाहिए, मैंने का जैसे, बोले गुरुगराम बना दिया हमने गुरुगरामा को, मैंने कौन से गुरुगराम बना दिया, कोई इतिहास ऐसा नहीं जो ये बता लगे कि फलाने गुरु था उन्ती खाठियां पड़ा करते थे, किसी को कोई मालम नहीं है, या वो यहां तीरकमान चलाई करते थे, यह तो माइथालोजिकल कहानी हैं, कौन कह सकता कि कोई अदमी कहा पैदा हुआ था, कोई कुछ नहीं कह सकता, लेकिन हम उसके उपर लड़ते हैं, लड़ जरूर सकते हैं, और हमारी जो भासा है, हुहां की एक भासा ह जिसे अब्दुलवाहिद भी बोलते हैं, घर में और मैं भी बोलता हूं, जिसे बांगणी कहते हैं, आपने कभी सुना होगा कि कहा का बांगणी हो आगया, बांगणी मुर्खो कहते हैं, लेकिन भासा का नम बांगणी है, भासा मुर्खने लोग नहीं बोलते हैं, बुद इन भासा उसे निकली है यह जो भी कह लिजिए यह सब इनी भासा उसे निकली है यह भासा है पुरानी है पर हम सब बोलियों को खतम कर रहे हैं जब एक बोली संस्क्रिती भी खतम हो जाती है एक वे आफ लाइफ भी खतम हो जाती है तुमाब बात मेरी चिंता का विशह यह है कि जसा वातापरण चल रहा है इस तरह का उसमें क्या कुछ खत्म हो जाएगा एक तो अंग्रेजी इस तरह से आरे ही हमारे है क्योंकि रोजी रोटी की भाशा है और कंप्यूटर क्या करेगा यह कहते हैं कि जो जूटी वाली चीज होती ही न जूट यह सच के मुकाबले में क क्योंकि वो सोशल मीडिया वगरा जो है एकदम कोई भी अफ़ा फेरा सकता कल को आजमी का कुछ भी बना देंगे और एक बात हमेसा याद रखे हैं जो यंग लोग बैठे हुए हैं यह हमेसा याद रखे हैं कि हम सिर्फ हीरोस कोई फॉलो नहीं करते हैं एंटी हीरोस को भ फॉलो करता हैं फिर यह शिकायत कर रहें कि सा वह वहां डखेती हो रही है वहां बलातकार हो रही है यह बेकार की बात है यह तो हमीश एक्षा दे रहे हैं क्योंकि हम एंटी हीरोस का इतना प्रोपागेंड़ा कर रहे हैं मीडिया पर कुछ कहने की बात मीडिया और भी आपको पिलाई आती हैं मीडिया के दुआरा और मीडिया हमारे जो मीडिया है बलकि मैं कहूंगा मीडिया नहीं एजुकेशनल स्पेस ना पब्लिक स्पेस इसमें मीडिया भी आता है कल्चर भी आता है एजुकेशन भी आती है इस सारे स्पेस पर इस वक्त कामर्शियल फोर् हम उनको follow करते हैं हमारे बच्चे उनको follow करते हैं तो ये जो सारी बाते हो रही हैं मेडिया के माध्यम से ये इसलिए हो रही कि कामर्शियल फोर्चेज क्या चाहते हैं तो आपके जो trends आएंगे information technology में trends आएगा या कहीं है trends आएगा ये trend तो आप लाएंगे लेकिन तेह इन्हें बाजार करेगा तो जब आप बाजार के एक तरह से पिछलग वो हो गए कि बाजार के हिसाब शाट पुराने जमाने में ये कहा था कि necessity is the mother of invention अब कहते हैं कि ऐसा नहीं अब इसका उल्टा हो गया पहले आप आवशक्ता है करते हैं पहले आप डिस्कवरी करते हैं फिर आवशक्ता है करते हैं आवशक्ता होती नहीं आपको necessity आपको है नहीं मैं create करूँगा उसे बहुत सारी चीजी हैसी क्योंकि मुझे बाजान में फेंक दई अब उसके लिए करेंगे बढ़ अच्छी कहानी है एक सज्जन थे उन से किसी ने कहा कि अमरीका में प्यानो नहीं विक रहे उन्होंने कहा मैं ठेका लेता हूँ आपके प्यानो बिक आदूगा दूगा प्यानो कंपनी से कहा उन्होंने कहा लीजिए चलिए बताइए कैसे करेंगे तो बहुत सोचा उनोंनर एक आर्किटेक्चर थे अमरीका के बहुत फेमस, मुझे नाम याद में रही क्योंकि बहुत अधिक पढ़ने पर नाम भूल जाते हैं. तो उनोंने कहा कि, आर्किटेक्ट्ट्ट्ट्र से कहा कि दोनों आदम डिसकस करा, और आर्किटेक्ट्ट्र ने ये भ्रम फैलाया, कि एक घर में एक प्यानो के लिए इस्पेस ज़रूर होना चाहिए। ठीक है, आदमी जब काम करकाये, शान्ती के साथ बैठे तो दोनों हातों से उसा बजाए, तो उसा बड़ी शान्ती मिलेगी। अब प्यानो स्पेस बजने लगा, तो अर्किटेक्ट हर घर में ये पूछें लगे कि ताप प्यानो स्पेस आपके डाइंग रूम में कहा बनाओ, अपना पुरानी पिक्चर देखी होंगी जितली, उसमा सारे हीरो प्यानो बजाते थे, हीरोन को देखती बजान लगते थे, और यो खड़ी होई देखती रहती थी, कि आज की नात मेरे दिल की सलामी ले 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 लेता रहता है। वो उन्ही के कल्चर की जूठन थी जो उन्होंने हमारे ले फिंक दी थी और हमारी फिल्मे उसे फॉलो कर रही थी, फिल्मों में जूठन बहुत बटूरी जाती तो वो जो था एक तरह का जो उन्होंने एक ये भ्रह्म पहलाया कि आदमी के घर में एक प्यानो होना बहुत जरूरी है। और सब लोग जितने भी थे अपना घर बनाने लगे, प्यानो इस्पेस बनाने लगे, प्यानो इस्पेस बदाया ने बना, प्यानो खुबी के कि महिलाव को सब से प्रड़े काम कपड़े धोना है. यह साबुने मेरा, वो साबुने मेरा. तुम कौन से साबुन से नाकाई हो? कौन से कपड़े? अगर किसी ने कपड़े धोने धोने अपने घर में, तो बहुत गंदा काम है दिलकुल कोई पसंद नी करता हुशे. लेकिन इस तरह का जो वातावरण निर्मित हो रहा है, यह जो सांस्कृर्टिक आवमूलियन हो रहा है समाझ का, यह मेरी चिंता का ये विशह है. दूसरा मेरी चिंता का एक और विशह ये है, एक लाइम थी पुराने जमाने में, कि स्वरण की जंकार ने सोने की जंकार ने स्वरण की जंकार ने ऐसा किया है चल समय से कि चातकी की प्यास भी बाजार में बिकने लगी है और सूलियों पर भी न जिनकी गर्दने खम हो सकी थी वो कलम कुछ कुर्सियों के सामने जुकने लगी है दूसरा मेरा यह है कि हमारे जो इंटिलेक्ट्ट्वल्स हैं, जो बड़े-बड़े प्रोफसर है, नामधारी है, तमाम बात है, यह इस तरह कुर्शियों के सामने सरेंडर कर रहे हैं, कि कोई अपना कोई व्यक्तित्तु नहीं दिखाते हैं, कोई सही को सही बात नहीं कह सकते हैं, आपकी बिरोक्रेशी तो गई है, वो तो भूल जाए है, वो तो वो चाहती है, जो पॉलिटीशन चाहता, और पॉलिटीशन क्या चाहता यह जानते ही आप, थोड़ा बहुत आप लड़ेंगे नहीं, जगड़ा नहीं करेंगे, तो मेरी रोजी रोटी कैसे चलेगी, म कुछ कहिए, आप परंपरा के वरुध कहिए, कल को कोई आप ग्योंगो बसेड डाल जाएगा, कोई कुछ और कर जाएगा, तमाम बात कहता है, ऐसा आप वातावरन की रिएट कर रहे हैं, इसलिए कि हम सरंडर कर देते हैं, हम खड़े नहीं होतें किसी के लिए. दूसरी च देखे ही होंगे किस तरह से हुहां इस्टुडेंट्स का बेभकु बना जाता और टीचर्स का सोषन किया जाता है। किस तरह से चल आए और हम वो सब कह रहे हैं जो भी ruling हमारा establishment है वो चाहता है। और ruling establishment हो हो जो आपको पैसे। लड़ादे। कभी आपने सोचा कि एक नेता समय हो, किसी एक सहर साम आलिया बंबई, है मैं ठीक सहर का नाम नहीं नहींटेर, लेकिन बंबई है बनारस जाता है या पतना जाता है .. पटना जाकर बोलता है सामको हवाई जहासा लोटाता है। डेली वो दो महिने तक इस्तर से कर रहा है। उहाँ आपकी 3-3 लाग कुरसिया भिकती है अगर किसी ने साधी बयाका कोई बनडब बनवाया हो तो एक हजार कुछी लगने में आपकी दिवाला निकल जाता है। लेकिन वहाँ दोदो तीन-तीन लाग कुरसिया लग रहे हैं लोग बड़े ठाट के साथ बैठे हैं। और खर्दे ये पैसा कहा सा आता वही है। अब फिर वो आप किसी के बारे में कहिए कि वो भाग या गया, मुझे एक आपको बच्चों को थोड़ा सा मेरी बात सुन सकें, मेरी बात को आत्म साथ कर सकें, इसलिए कुछ कहानी पे सुनाता चल रहा हूं। कहानी तो जिंदगी में बहुत हैं, अनुभाव तो इतने खटे और मीठे अनुभाव हैं कि सुनते सुनते बहुत सारी बात हूंगे, वो सब नहीं सुना रहा हूं। कि समय की सीमा है, एक छोटी सी बात, एक दो अनुभाव सुना रहा हूं कि यह कोई आदमी अगर आप से कभी किसी चलिए छोड़िये अनुभाव नहीं सुनाओं, अनुभाव सुनाओंगा तो नहीं नहीं लंबे खिंच रहेंगे फिर बहुत जाद है। लेकिन यह बिरा एक सब्द कहे जाते हैं भोगा हुआ यथारत है। जो मैंने भोगा है न अपनी जिंदगी में जो अपने आप खुद महसूस किया है वो बता रहा हूं। मुझे एक मुख्यमंत्री ने बुलाया जब मैं वाइस चांसलर था, वाइस चांसलर को जब मुझे बुलाया गया था तो जो जिएसी के चेरमेन के बरावर तनफ़ाई सारी सरते मेरी मान ले गई ती, जो मेरी एसुट मे थी। उस वक्त मुने मेरी बहुत आवर्शक्ता है पड़ रही थी जब वो फुली एर कंडिशन यूनिवस्टी बनके तयार होगी और उसमें वो महल बन गए जिस जैसे कि राश्वती बहुन टाइप के है अशी एक यूनिवस्टी हम लोगों बना के तयार कर ली कहना चाहिए उसम कि पहले सेलक्शन्स किये हैं या जो उसकी रूप लेखा लिखी है वांसारी साब मुसाहवाजी सब मेरे मित्र थे सारे यह सारे मित्र बैठे हुए है मेरे बहुत बुराने परिचित है तो जब हमने बना लगी तो फिर अब यह आया कि अब इससे कुछ वसूल भी किया जा है तो उनों का भी अब फ़लाने आजमी को प्रफसर अपाइंट करता है मैंने का यह संभव नहीं है उनकी क्वालिफिक्शन लेक्चर होने लाइक भी नहीं है बोलो नहीं नहीं है ऐसी बात में साब यह नहीं है मुझे फैकल्टी को मूह दिखाना कि यह कहां से ले आया आ ऐसे थ्वा ही हुआ करता है बोले भईया रहे आप समझने की कोशिस कीजिए यह प्रंस्वल सा जो है गवर्मेंट नहीं चलती है नोट कर लीजए उसूलों से सिद्धान्तों से गवर्मेंट नहीं चलती है मैंने का तो ठीक है मैडम लेकिन सिद्धान्तों से जिंदगी च पार्टी को भी चलना चाहिए, गौरॉर्मेंट को भी चलना चाहिए, और मेरे सामने तो कोई बड़ साभगार आफसर बोलता ही नहीं, सब गर्डगराते हैं और आप लेक्चर दे रहा हूँ. मैंने कहा मैं कि अग्यमेशन हूं, मुझे किसी के सामने गड़ गड़ा ने की कभी जरूती नहीं मैं एक गड़ा हुए, तब गड़ा मुझे गड़ा मुझे कि क्या आइटशकता है। आप दूसर वाई चांस चुन लिजिए मेरा इस्तीफा और मुझे मनाया गया उदाया लेकिन मुझे जानता था कि अब बस बात खत्म हो गई है। कि एक लाइन कहूं यह गरीवी के ठाईम के लिखी हुई है। कि आसु से जिस जिवन की भूमी का लिखी, मुझकानों में उपसंघार नहीं होगा। और अन्त यही होगा स्तित्त विखर जाये, कोई सम्झोधा स्विकार नहीं होगा। मैं यह अपने लिए नहीं कह रहा हूं, आपके लिए कह रहा हूं, कि कोई सम्झोधा सुछी कार मत कीजिए, मुझसे पहले और मुझसे बाद में, कोई हैं यहां AICT के भी साइब, जितने भी चेर्मेन और मेंबर सेकरेटरी थे, सबके घर पर रेट पड़ी, सबको घर कोई सी बी आई ने कुछ दूनों अंदर कुछ दूनों बाहरे से रख रखा कि उन्हें अच्छा ताजर्बा देलाया, लेकिन मुझे एक आदमी ने कहा कि तुम्हें तो किसी ने इस लाइक भी समझा कि तुमारे घरा के पूछी लेते कि तुम तुम तुम्याने क्या उखटा करता, तो बहां तो क्या फाइदा इस जिंदगी का, मैंने का यह तो है थोड़ा रेपोड़रेशन तो इस मामने में बहुत अच्छी नही थी तुमा करता था तो खैर अपना खर्चा पूरा करने के लिए मुझे सबसच्छा यह लगता था कि सुवह सुवह अख्वार बेचिये उस वक्त एक रुपए में χै 614 पैसे हुआ करते दे 116 डे रहा होते थे और एक ऑने च्ट है भर पर को एक पैसा मिलता था है क σας तो अबने 200 ज경ोए अखवार फ्वेंक दिए अटिक जोंट इन थे हुआ अपको नहीं आती होगी तो वो फैंक दिया आपने successful लिए, तो आपको एक दिन में 200 अख़वार फैंक दिये, तो 120 बयान में पैसे से जादे मिल गए, 120 बयान में पैसे से 3 रुपए हो गए. एक महिने के नगवे रुपए आपके निश्वित रूप सांदनी हो जाएगी. और उस वक मैश का खर्चा पूरे महिने का लगभक 40 उपे आता था तो थीज रुपे मैं थोड़ी सी अवारा गज्रदी भी कर सकते थे शाहिर गए सकते थे, पिक्चर देख सकते थे वो भी खा सकते थे गोल-गबप्झिख खा सकते थे कुछ भी काम कर सकते थे और अगर कोई हो आपके पास तो खिला भी सकते थे किसी को. मेरा कहने का ताथ पर ये है कि उस इस्ति थी वा जिंदगी गुजारी थी. जब मैं एनाईटी जैपुर का प्रसफल हो के पहुचा, तो वा किसी ने बताया कि जरा मुझे जाना जरूर है, एक लीडी ने बताया जोदफुर से, कि मुझे जाना जरूर ही है, प्रसफल जो बड़ा थोड़ा ख़डूस किसम का आगया है, वो टॉलेट नहीं करता है किसी अखवार बाला, तो आपके जितनी अचीवमेंट हैं, आपने कहां से पी हड़ी करी, कॉमन वेल्थ स्कॉलर्शिप पर गए, क्या कुछ करा, वो सारी खतम, याद रहा तो सिर्फ क्या याद रहा कि आप अखवार बाले थे, तो लोग आपको उस चीज से याद करना चाहते हैं, उस चीज से आइडेंटिफाई करना चाहते हैं, जो आपकी सबसे बड़ी मजबूरी रही हो, यह जिन्दगी की कहनी होती है, तो उस वक्त दो साल के बाद, जब मुझे खाने के लिए कुछ नहीं रहा, तो मैंने सोचा कुछ करा जाओ, उस वकत बहुत बड़ी हकामी आप लोगों साधिकांश पैदा नहीं होंगे, कि 62 में चाहिना ने से हमारी लड़ाई हो गई, और हम दोगों तब तक इननने कर रखा था कि फौज जो यह बेकार की चीज होती है, यह 26 जन्वरी और पंदर अगस की दिन परेड कर दिया, उसका काम होगे, और क्या काम है, और रंडे दे के लड़ सकती हो, तो परानी राइफल होती है, विंटेज साभी परानी जमाने की थी, वो लेकर बेंग जा, भगाव चीनियो को, चीनियो को तो नहीं भगाया, खुद भग के आ गए, उसके बाद एमर्जेंसी कश्मिन सा लाग हुआ, उस वक्त मैं लड़ा में था है, जोश मचाजी दिन लिखा हुआ था, बांड डिला फास्ट चाइनिज फोर्स है, उस दिन मैंने इंडियन आदमी जोईन की थी, सेके लेटनेंट हुआ, लेटनेंट हुआ, कैप्टिन हुआ, एमर्जेंसी कमिशन था, लड़ाई हुई, अब लड़ाई के बारे आर्मी में तुम्हें दे देगा दुश्मन यो, भाशन देने की फुरसत होती है, यह सब हम लोगों के अंदर जबर दस्ती का एक फाल्स जोस दिलाने के लिए होता, तो खेर जो लड़ाई होती है, उसमें वो ही जान सकता है जो लड़ा हो, कौन दोस्त मर जाता है, किसके जाती है कि इसकी घर में बहन रहे गए जिसकी जिम्मेदारी आपके पास आती है, कौन सा गलत ओर दे दिया आपने, गलत ओर का मतलब आपने किसी ने कह दिया, मुव एहड, वो तो मुव एहड होना है, कोई तीजी से जा रहे है, आप आपने कुछ कह दे ड़ट भी कावड मुव एट, और वो आगे बढ़ गया और मर गया, सारी जिंदगी भर आप उसको लेकर कर रोते रहते हैं, कि शायद मैं ऐसे सब्द नहीं कहता तो और नहीं मरता, बहुत सारी बाते होते हैं, लेकिन वहां क्या होता है, कि वो मौत सामने होती है, और आपको यह सोचने का सम करने बाद सब्संद होते होते हैं, तो बातचीत करते हैं, तो हम बताते हैं कि यार पिता जी को टीवी है, समझ में यारी कितने दिनों से बात जाएंगे, बड़ी परिशानी की बात है, उधर की तरफ उधर का कैप्टीन बता रहा, कि हा यार मम्मी जान तो बिल्कुल जाती है, होती नहीं है, तो मेरे सामने अधर बंदू के लिए लड़ रहा है, और जब गहच होसते हैं, तो पता चलता है, हम तो एकी जी लेके रहने वाले हैं, वो कब चला गया उसके पिता जी, कब क्या हो गए, पता नहीं कितने रिस्ते जोड़ जाते हैं, कितने खून क के रिस्ते पता चलते हैं, और भावनों के रिस्ते के लिए तो कोई रोकी नहीं सकता है, तो गैदर जब बैठ गई थी मौत सामने मूँ खोले, जब बैठ गई थी मौत सामने मूँ खोले, तब सहसा एक हवा ऐसी भी आई थी, जो दूर देश से किसी नयन के सावन की तब घूम गई थी आखों के आगे दोछड पतनी की लजवंती सुहाग वाली बिंदी, इतने चेहरे याद आ जाते हैं जब गोली चलती है, और हम लड़ाई को इस तरसा बातचीत करते हैं कि अगर लड़ाई की बात ने करो तुम देशवक्त नहीं हो, पहीं तो इशवर्न ने क्या कुछ नहीं दिया, हर तरह का मौसम दिया, आप ठंडर महसूँस करने हो तो जब नौट की तरब चले जाएए, युमिडिटी का अनंद लेना हो तो बंबई की तरब मुड़ जाएए, गर्मी का अनंद लेना हो तो रहमारे राजस्तान में आ जाएए, क कितने आदमी यहां अबजोर होये आपके बीच मे रह रहे हैं, हर रिलीजन का इंटरीम, one cannot be kept as a anthropological specimen, he has to develop by interaction only. और हमें interaction का इतना मौका दिया है कि कुछ का कुछ समझ सकते हैं, सबकुछ हम बहुत समझ सकते हैं, अगर contacts हटा लिया जाये तो सब ने एकी बात कही है, लेकिन हम दीवारे खीच रहे हैं, हमें भगवान ने बहुत कुछ दिया है, इस मुल्टी कल्चरल सोसाइटी दी है, इसमें मुल्टी कल्चरल फिलोस्वीज दी हैं, इसमें मुल्टी कल्चरल कॉंटेक्स दी हैं, जो कोई किसी वक्त के लिए है, कोई किसी वक्त के लिए, को और आगे बढ़िये, आप हमेशा याद रखिये कि जब कोई सोसाइटी लिबरल रही है, विचारों का बहुत अपिन आदान परदान रहा है, किसी भी चीज का, इसलाम का देख लिजिए, बासी पीरिड में क्या हुआ, कौन से पीरिड में क्या हुआ, जो पीरिड जितना लि पाजे बंद हो जाते हैं, तो वो ही कल्चर जो है, वो फिर तो होगा, आप मुझे मारूं, मैं आपका अगला काटू, यह करेंगे, वो हो जाता है, यह सारी है, हमारे व्यक्तिकत जीवन में भी ऐसा ही होता है, आज जो बात आप महसूस कर रहे हैं, कालांतर में उसका क्या स्वरूफ होगा, उसकी अवधारवां का क्या स्वरूफ होगा, आप भी नहीं जानते, यह एवोलूशन है, क्रम विकास है, जिस सभ्यता का, जिस संस्कृति का, जिस व्यक्ति का, क्रम विकास रुख जाता है, और क्रम विकास है, वोलूशन तब रुखता है, जब आप आपको आपके context में तो मैं evaluate कर सकता हूँ, अपने context में कैसे कर सकता हूँ, पतानी आपका context क्या है, समझने की कोसिस कीजिए, आप बहुत आगे बढ़ेंगे, ये जो technology वगेरा होती है, इसके तो दो aspect होते है, आप इसे अच्छे के लिए यूज कर लेते हैं, बुरे के लिए यूज किया सकते हैं, और आजकल जो commercial forces चल रहे हैं, आप क्या समझते हैं, जो इराकी लड़ाई हो रही थी तो इराक के आदमी हत्या रखके अपरे घर में बैठे हुए थे, लेकिन ऐसा दिखाया जा रहा था कि लोग टेंकों पर चड़के दिखा रहे हैं, कि अब अमरीक अभज अश्ट्रक्षन के हत्यार थे, एक कहा किसके पास कौन सा हत्यार था माश्ट्रक्षन का, तो दिखाऊ तो सही है काद बी, और आपने एक पूरा का पूरा एक हिंदूस्तान के इतना बड़ा दोस्त, और एक बड़े अच्छे साम्राज्य को जिसने बहुत सारे अग आशेक वर्ग होता है, जो दुनिया पर शासन कर रहा है, जैसे हमारे हैं, देखें, दुनिया के 82% रिसोर्सेज जो हैं, वो 5% आद्मियों के हात में हैं, हिंदुस्तान में 67 फेमिली ऐसी हैं, जिनके पास हमारे 80% रिसोर्सेज हैं, किसी गलत पर भी मत रही है, और जो 60% है, अरे इस सनुपात को कभी बदलो गए हैं, नहीं बदलो गए हैं, या विकास विकास किया, जब तक विकास की परिभाशा नहीं देते हैं, यह पूजी बादी विकास है, यह इंक्लूसिव विकास है, यह कोन सी तरह का विकास है, आप कह रहे हैं, हम विकास कर रहे हैं, क सारी चीजों को जब तक हम परिभाशित नहीं करते हैं और परिवेश में सही में नहीं लेते हैं, वो आगे नहीं बढ़ सकती हैं. तो टेक्नोलोजी के modern trends क्या होंगे, इसका modern trends क्या होगा, इसको डायरेक्शन देने वाले कोई और होंगे, करने वाले होंगे. मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि दुनिया की हर समस्या का समधान आपके पास है. यह जो हमारे पीछे हमारे बच्चे बैठे हुए हैं, इनके पास हर समस्या का समधान है और अगर इन्हें लगाया जाए, तो कोई environmental किसी तरह की कोई problem ऐसी नहीं जिसका यह solution ना दे सके. एक आदमी IIT से पास करता, एक आदमी IIT से पास करने के बाद उसने IIM जो है लखनो वह एम दावाज या कहीं भी में समी के बोड़ों में रहूं इसने बहुत अच्छी तरह जानता हूं, कि उसके बाद हुआ से वो MBA करता है, फिर वो प्राइस वाइस हाउस कूपर के यहां के नोकरी करता है और वो फिर आपके रामा लिंगम राजू यो कौन-कौन थे आपके यही के रहने वाले थे, उनके लिए नमबर दो के अकांट तैयार करता है। इतना intelligence आदमी का जो intelligence है वो नमबर दो के काम करने के लिए उप्यों कर रहे है आप। इसा ही है ना, जो American company हो वहर वह गॉन रॉंग हम कहां गलत होगे मैंने देवी सिंह से इस बार पूछा था जो डायरेक्टर ते आएम एमके मैंने प्रीतन सिंह से पूछा जितने आएमके ग्रेट डायरेक्टर यहां भाई यह तो बताओ हम पढ़ा क्या रहे हैं इसका जवाब देजिए कि हमारे अं इतना कुछ समझोते करते हैं कुछ कहने की बात नी क्या क्यों कर रहे हैं हम ये अरे इतने दिनों फाका मस्ती में गुजार लिया है कुछ और गुजार लेंगे क्या फरक पड़ता है लेकिन हमें बहुत सुविधाई चाहिए तो सबसे बड़ी बात ये है कि इस country में पहली च कि हमने कभी अध्यन नी करा कि ये जो हमारे काल सेंटर्स वगरा होते हैं जो 24 गंटे काम करते हैं इनका हमारी फेमिली लाइप पर क्या ऐसर पड़ रहा है हिंदुस्तान में तलाक एक दम से बहुत जादे क्यों बढ़ रहे हैं ये जो प्रोफेशनल्स हैं सौट्वेयर प हिंदुस्तानी आदमें में एक बेसिक फरक होता है अमरीकन आदमी के पास everything is very much planned except his family western civilization मेरे सुपर वाइजेशन मेरे सुपर वाइजर पूछा करते हैं कि मैं जब तुम भूमने जाते हो तुमारी वाई वो पीछे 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 जो चलती है मैं का यार कोई खत्रा ही रही अब हाथ पकल के चले तभी साथ रहेगी ऐसा हमारे यह कुछ नहीं हो कहीं भी चले साथ ही रहेगी और हम सही बाते है और मैं का हमारे हाँ everything is unplanned except our family हमारे पास family तो है और है क्या यह family है जो आपकी सारी stresses आपके पास नियान देती मैं 77 सार की उमर मैं भी 6 km गूम लेता हूं मुझे कोई चिंता नहीं और आज आपके पास ही आया हूं हमारे सारे मानवे संबंद की इस तरह से हैं इसलिए है कि हम अपनी family का कोई सदस से देखते हैं मैं अब्दुलवहित को गले लगाता हूं तो पहरा सवाल मैंने यही पूछा था कि कैसे हो वो कैसा है मेरा बेटा तो मेरा बेटा हो जाता है तो हमारा पास जो यह फेमिली है ना इसके अंदर जो एक एक रिष्टा है उसके साथ जो भावने जूड़ी हूई है हमारे पास यह है अब इन family values को आगे चलाई तो हलड की अपनी बेहन दिखाई दे जाएगी और अगर इन family values को आगे नहीं पाचित करो कुछ नहीं है आपके पास सारी शिक्षा और दूसरों दे सब कोई दिबर्ट इज माई उन लाइफ यह करोगे तो समाध जीवन में जो यह विसंगतिया फैल दे हैं वो सब फैल ले गई नर्वया नाम के लड़की के साथ जो अत्याचार हुआता वो तो सब को कहानी है टेली विजनों पर खूब आई थी खास बात यह है कि इतने हजारों आद्मियों की कार निकल गई और एक भी बहद्दूर ऐसा नहीं आया जो रुपकर थोड़ा रजिस्ट्रेंस दे सकता उसके मदद कर सकता नहीं हम लोग कल को इंडिया गेट पे मुमत्ती जला कर देंगे लो भई हमना अपना काम पूरा कर दिया वाकि सरकार रहें एक कावर्डिस जो है यह कायरता कहां सा ही हमारे समाज में क्यों है ऐसा हम और देसों की उधारन देते आप जोड़न का दे रहे ते या तमाम चीज का दे रहे ते क्या है उन में और क्या हम में नहीं है क्यों से खमी आ गई हमें। मैं अपने बच्चों से यह कहूंगा कि खुब सपने देखिए लेकिन उस सपनों को पूरा करने के लिए महनत कीजिए समझोते नहीं। और यह अपनी जायरी में लिखनी जिए और मैं तो यह कहूंगा कि हमने अपनी जवानी के जमाने में कुछ अच्छे और कुछ बुरे बहुत सपने देखे होंगे है ना जवानी में तो आप बहुत सपने देखते हैं हर आदमी जवानी में कुछ नो कुछ तो शाहर होता ही है तो वह हमने बहुत अच्छे सपने देखे होंगे कुछ पूरे हो गए होंगे, कुछ अधूरे सपने हैं, जिने हम आज भी कहीं छिपाय हो रहे हैं, लिए फिरते हैं। तो जो सपने हमने अपने लिए देखे और पूरे नहीं हो सके। जो सपने आपके माबापने आपके लिए देखे और आज भी कहीं घूम रहे हैं। झाल झाल